इस tutorial में हम ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वर्क रिलेटेड क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी होते हैं, लेकिन इतने डिफिकल्ट भी नहीं होते कि आप इसको सॉल्व ना कर पाओ। ओके, हम सबसे पहले क्वेश्चन समझते हैं क्या है। Two women and five men can together finish an embroidery work in four days, while three women and six men can finish it in three days. अब हमें ये गिवन है कि अगर दो विमेन और फाइव मेन ये अगर किसी एक काम को करते हैं तो उनको टोटल टाइम लगता है उसको फिनिश करने में फोर days, ठीक है। दूसरी तरफ कहता है कि अगर three women and six men इसको करें तो उनको टोटल कितना टाइम लगता है, थ्री days. ओके, आगे वो क्या कहता है, find the time taken by one women alone to finish the work and also that taken by one man alone. तो वो कहता है कि अगर एक लेडी अकेली काम करे, एक विमेन अकेली काम करे तो वो कितने days लेगी इसको फिनिश करने में। और साथ में ये भी फाइंड आउट करो कि अगर एक आदमी इसको अकेले काम करना शुरू करे तो उसको कितने दिन लगेंगे इस काम को फिनिश करने में। अब हम क्या करते हैं, हम ये मान लेते हैं कि अगर अकेली एक लेडी काम करती है तो उसको लगते हैं से एक्स days, और आदमी जब काम करता है तो उसको लगते हैं से वाई days, ठीक है। कोई एक वुमेन अकेली काम करे तो उसको एक्स days लगते हैं, और कोई एक आदमी अगर अकेला काम करे तो उसको वाई days लगते हैं। अच्छा ठीक है, अब आगे बढ़ने से पहले हम एक चीज़ समझते हैं। मान लो ये मेरे पास काम है, ठीक है, ये काम को मैंने इस तरीके से रख दिया, ठीक है, तो ये मान लो ये काम है, कैसे मैं अभी समझाता हूँ आपको। और मान लो इसको करने में मुझे टोटल लगते हैं, ऐसे ही मैं एज्यूम कर लेता हूँ से फोर days, ठीक है। अगर मुझे फोर days लगते हैं तो यानी कि इसको मैं चार बराबर के हिस्सों में बांट लेता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि इतना जो काम है ये मैं एक दिन में करूँगा। अगर ये पूरा काम मैं चार दिन में कर रहा हूँ तो इसका वन फोर्थ पार्ट जो है वो मैं एक दिन में करूँगा। तो एक दिन में, वन डे में मैं एक्चुअली वन डे में मैं कितना काम कर रहा हूँ, वन बाय फोर, इतना ही काम कर रहा हूँ ना। वन बाय फोर यहाँ किया, वन बाय फोर यहाँ, वन बाय फोर यहाँ, वन बाय फोर, और मेरा पूरा काम जो है वो ख़त्म हो गया, ठीक है। अच्छा, अब फोर days की जगह मुझे नहीं पता कि इसने कितने दिन लिए, इसने लिए हैं एक्स days, ठीक है। अगर इसने एक्स days लिए हैं तो इसी काम को मैं एक्स पार्ट्स में डिवाइड करूँगा। अगर मैं इसी काम को एक्स पार्ट्स में डिवाइड करूँ तो इसका मतलब एक दिन में मैं वन बाय एक्स इतना काम करूँगा।
राइट, समझे? देखो मैं दोबारा बताता हूँ। ये मेरे पास काम था, ठीक है, इसी काम को अगर मैं फोर डेज़ की बजाय, अब मुझे पता नहीं है कि कितने दिन है तो मैंने एक्स डेज़ मान लिए, और वो मान लो जैसे ये मेरे पास ये छोटे छोटे मैंने पार्ट्स कर दिए, और ये मान लो कि इसको मैंने एक्स पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, तो एक दिन में मैं सिर्फ इसका एक पार्ट कर पाऊंगा और वो कितना हो जाएगा वन बाय एक्स, क्योंकि ये मैंने एक्स पार्ट्स में इसको स्प्लिट कर दिया। तो एक लेडी जब काम करती है तो एक दिन में वो वन बाय एक्स काम ख़त्म करेगी, ये टोटल काम का वन बाय एक्स ख़त्म करेगी। इसी तरह से एक आदमी जब इसको करता है, अगर वो टोटल वाई डेज़ लेता है तो वो एक दिन में वन बाय वाई इतना काम ख़त्म करेगा, राइट। तो इसी कॉन्सेप्ट को यूज़ करके अब हम यहाँ पे अपनी Linear Equation बनाएंगे। कैसे? Let time taken by one women alone to finish the work, तो ये हम मान लेते हैं एक्स डेज, ठीक है। And similarly time taken to finish by one man alone, तो वो कितना लेता है उसको मान लेते हैं वाई डेज, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई। अब इसका मतलब क्या है कि work done in one day by a women, एक लेडी एक दिन में कितना काम ख़त्म करती है, वन बाय एक्स, राइट। जैसे मैंने आपको यहाँ पे समझाया था कि अगर टोटल एक्स डेज लेती है वो, तो एक दिन में वो वन बाय एक्स काम ख़त्म करेगी, ठीक है। तो ये वर्क कितना ख़त्म हुआ, one by x. Similarly work done in one day by one man, एक आदमी जो है वो एक दिन में कितना काम ख़त्म करता है, वन बाय वाई, ठीक है। अब हमें ये गिवन है कि दो विमेन और पांच मैन ये टोटल चार दिनों में काम ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो दो विमेन, देखो एक विमेन अगर एक दिन में, एक दिन में एक विमेन वन बाय एक्स काम ख़त्म करती है अगर, तो दो विमेन एक दिन में, दो विमेन एक दिन में कितना काम ख़त्म करेंगी, two into one by x, right. ये एक लेडी का काम है एक दिन का, तो दो का मल्टीप्लाइड बाय टू हो गया, प्लस एक आदमी, एक आदमी वन बाय वाई काम ख़त्म करता है, काम इतना ख़त्म करता है वन बाय वाई, तो पाँच कितना ख़त्म करेंगे, five into one by Y, ठीक है। एक आदमी ने वन बाय वाई काम किया तो पांच आदमी five into one by Y काम करेंगे, इज इक्वल टू, अब टोटल डेज वो कितने लेते हैं, चार, ठीक है। टोटल वो चार दिन ले रहे हैं, तो अगर वो टोटल चार दिन ले रहे हैं तो एक दिन में ये सब लोग मिलके कितना काम कर रहे हैं, अगर ये टोटल चार दिन लेते हैं, फिर से यही वाला कॉन्सेप्ट, अगर ये टोटल मिलके चार दिन में काम ख़त्म करते हैं तो एक दिन में वन बाय फोर सिर्फ इतना ही काम कर पाएंगे, तो यानी कि this should be equal to one by four. अब मैं इसको दोबारा समझाता हूँ, मुझे पता है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है। देखो वन बाई एक्स क्या है, ये है कि एक लेडी अकेली कितना काम कर रही है एक दिन में, एक लेडी, एक लेडी एक दिन में कितना काम कर रही है, ठीक है। तो दो लेडीज़ कितना करेंगी, two into one by X, ये दो लेडीज़ का एक दिन का काम हो गया, दो लेडीज़ का एक दिन का काम हो गया, ठीक है, एक दिन का काम। सिमिलरली वन बाय वाई एक आदमी करता है एक दिन में काम, ठीक है, एक आदमी का एक दिन का काम है वन बाय वाई, तो पांच आदमियों का टोटल काम कितना हो गया, five into one by Y, ये भी एक दिन का काम, ठीक है। तो इसका मतलब इन सब ने टोटल दो लेडीज़ और पाँच, दो लेडीज़ और पांच मैन ने मिलके टोटल इतना काम किया है एक दिन में, ठीक है, एक दिन में इन्होंने टोटल इतना काम किया। अब ये जो सात लोग हैं, दो विमेन और पांच मैन, ये टोटल चार दिनों में, टोटल चार दिनों में अपना काम ख़त्म करते हैं। तो यानी कि ये जो काम है ये सिर्फ एक दिन का काम है, तो यानी कि टोटल काम का चौथा हिस्सा ही इन्होंने ख़त्म किया, यानी कि कितना वर्क ख़त्म किया इन्होंने, वन बाय फोर। तो यहाँ से मेरी एक इक्वेशन आ जाएगी और वो क्या बन जाएगी, two by x plus five by y is equal to one by four. इसको मैं बोलता हूँ equation नंबर वन। अब सिमिलरली मैं दूसरी equation यहाँ से बनाऊंगा। तीन लेडीज़ जब काम करती हैं तो एक दिन में वो थ्री बाय एक्स काम करेंगी। जैसे यहाँ पे मेरे पास क्या था, टू बाय एक्स आया था, two into one by x, तो इस बार मैं थोड़ा सा क्विकली कर रहा हूँ। तो तीन लेडीज़ का एक दिन का टोटल काम हो गया थ्री बाय एक्स, छः आदमियों का टोटल काम हो गया छः बाय वाई, और ये कितने दिनों में काम ख़त्म करते हैं, टोटल ख़त्म करते हैं तीन दिनों में, और ये काम सिर्फ एक ही दिन का काम है, तो यानी कि इन्होंने टोटल काम का सिर्फ वन थर्ड ही एक दिन में ख़त्म किया, राइट। टोटल काम, ये अगर टोटल काम को, टोटल काम को अगर मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दूं तो एक दिन में उन्होंने कितना काम किया, सिर्फ वन बाय थ्री, ठीक है। तो ये हो गई मेरी equation नंबर टू। अब मैं equation वन और equation टू, ये मेरी equation वन, ये equation टू, इन दोनों को मैं सॉल्व कर लूँगा Linear Equations में कन्वर्ट करके। और वो मैं कैसे करूँगा, वन बाय एक्स को put one by x is equal to P and one by y is equal to Q, तो ये मेरी equation वन क्या बन जाएगी, ये हो जाएगी two P plus five Q is equal to one by four, और दूसरी equation मेरी बन जाएगी three P plus six q is equal to one by three. तो इसको मैं बोल देता हूँ equation नंबर थ्री, इसको बोल देता हूँ equation फोर। और अब मैं इसके कॉफिशेंट्स बराबर कर लेता हूँ। उसके लिए मैं इस equation को इसके कॉफिशेंट से मल्टीप्लाई कर देता हूँ यानी कि टू से, और इसको मैं इसके कॉफिशेंट यानी कि थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। So multiply equation three by two and equation four by three. तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा six p plus fifteen q is equal to three by four. Three से इन तीनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा six p plus twelve q is equal to two by three. इसको बोल दो equation नंबर फाइव, इसको बोल देते हैं equation नंबर सिक्स। तो सिक्स पी सिक्स पी दोनों में बराबर हो गया। तो अब मैं इसमें से इसको या इसमें से इसको माइनस कर देता हूँ। सो से subtract equation six from equation five. तो ये मैं थोड़ा क्विकली कर देता हूँ, इसमें से इसको माइनस करना है तो सिक्स पी सिक्स पी कट गए, तो fifteen q minus twelve q is three q is equal to this minus this यानी कि three by four minus two by three. और इसको अब मैं सॉल्व कर लेता हूँ तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ एलसीएम आ गया ट्वेल्व, तो ये हो गया मेरा nine minus eight which is equal to one by twelve, which implies q is equal to one by thirty six. तो q मेरा आ गया वन बाई थर्टी सिक्स। अब q की ये वैल्यू मैं इन दोनों में कहीं पे भी डाल के p की भी वैल्यू निकाल लेता हूँ। Put value of q in equation five, चाहे फाइव में डालो चाहे सिक्स में डालो, तो ये हो जाएगा six p plus fifteen q, q की जगह one by thirty six is equal to three by four. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये मेरा कितना हो जाएगा, this implies six p is equal to three by four minus fifteen by thirty six, ठीक है। This implies six p is equal to three by four minus, ये थ्री पे ऊपर नीचे कटता है तो ये हो जाएगा फाइव बाय ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व यहाँ पे एलसीएम आ गया, तो यहाँ मेरा आ जाएगा nine minus five which is equal to four by twelve which is equal to one by three. तो six p is equal to one by three, तो पी कितना हो गया मेरा one by three into one by six which is equal to one by eighteen. तो क्यू की value one by thirty six, P की वैल्यू वन बाई एटीन। तो यहाँ से अब मैं एक्स और वाई निकाल लूँगा, क्योंकि वन बाई एक्स जो है वो पी के बराबर था, ठीक है। तो वन बाई एक्स अगर पी के बराबर था तो इसका मतलब एक्स जो था वो वन बाई पी के बराबर था, ठीक है। वन बाई एक्स पी है तो एक्स वन बाई पी हो जाएगा, तो यानी कि one by one by P eighteen. तो इसका मतलब एक लेडी अगर अकेली काम करे तो उसको अठारह दिन लगते हैं। और दूसरी तरफ वाई मेरा कितना है, वन बाई क्यू, क्योंकि वन बाई वाई अगर क्यू है तो वाई कितना हो जाएगा, वन बाई क्यू, ठीक है। तो y is equal to one by Q और क्यू की वैल्यू कितनी है, वन बाई थर्टी सिक्स, तो one by one by thirty six कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स। तो इसका मतलब एक आदमी अगर अकेला काम करता है तो उसको थर्टी सिक्स days इन टोटल लगते हैं। यही हमने यहाँ पे एज्यूम किया था, एक लेडी अगर अकेला काम करती है तो एक्स डेज और आदमी करता है तो वाई डेज। तो एक्स की वैल्यू अठारह और वाई की value thirty six is the answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.